नमस्कार, मैं हिमांशु शर्मा, आप देख रहे हैं HEADLINES इक्कीस। स्वास्थ्य और खाने को लेकर nitish kumar पहले ही अपोजिशन के सवालों के कटघरे में खड़े हैं, मगर उन्हीं के एक एम एल ए ने कुछ ऐसा किया जिसके बाद लोग आदित्यनाथ योगी और nitish kumar में कंपैरिजन करने लगे, क्योंकि nitish kumar का एक बयान आया था कि हम अभी कोटा से बच्चे लाने में पूरी तरह से तैयार नहीं हैं, यह लॉकडाउन का उल्लंघन होगा। मगर उसके बाद उनके एम एल ए anil singh, जो कि हिसुआ से एम एल ए हैं, उन्होंने एक स्पेशल पास बनवाया नवादा के एस डी एम से और वो अपनी कार से अपनी बेटी को लेने जाते हैं कोटा, वहाँ से लेकर आते हैं। उसके बाद उनका बयान आया कि मैंने अपने पिता होने का फ़र्ज़ पूरा किया, क्योंकि मेरी बेटी वहाँ पर ठीक तो थी मगर अकेली थी और घबरा रही थी क्योंकि सारे बच्चे घर जा चुके थे। अब एम एल ए साहब के इस कर्तव्य के बाद nitish kumar पे बहुत सारे सवाल उठे और उन सवालों के बीच फंस गए nitish kumar, क्योंकि अगर हम दूसरा पहलू देखें तो वहाँ के बच्चों को, जो bihar के बच्चे हैं, उनको रोस्टेड फ्रॉग खाने पड़ रहे हैं और अप्रैल तक के जो अनाज भंडार है bihar का वो है सौ मिलियन टन, तो वो लोगों में क्यों नहीं बट रहा। ताज्जुब की बात तो ये है कि फूड मिनिस्टर रामविलास पासवान भी तो bihar के हैं, क्या उनको नहीं सोचना चाहिए? क्योंकि बीजेपी ने एक वादा किया था कि bihar को वो एक स्पेशल स्टेटस दिलाएंगे, मगर आज bihar की कंडीशन बहुत बुरी है। वहाँ कोरोना मरीजों का संक्रमण दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, जो ग्राफ है वो घटने का नाम नहीं ले रहा। आपको बता दें कि bihar में दो सौ अट्ठाईस से ज़्यादा केस हो चुके हैं और दो लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। बात करें पूरे भारत की तो पूरे भारत में छब्बीस हज़ार से ज़्यादा कोरोना के मरीज हो चुके हैं और आठ सौ से ज़्यादा मौत। और भारत में उतनी तेज़ी से टेस्ट हो भी नहीं रहे, तो बेहतर होगा घर पर रहें, स्टे होम स्टे सेफ। और नई खबरों के लिए देखते रहिए HEADLINES इक्कीस।